salmankhan के ब्रदर इन लॉ यानी सलमान के जीजा ayushsharma इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म ruslaan के प्रमोशन कर रहे हैं। इसी प्रमोशन के चलते आयुष ने salmankhan, उनके प्रोडक्शन हाउस फ्लॉप फिल्म में और आने वाले प्रोजेक्ट्स पर खुलकर बात की। आयुष ने यह भी बताया कि जब उनकी पहली फिल्म loveyatri फ्लॉप हुई तो उसके बाद उनके जहन पर कैसा असर पड़ा था, इसके फ्लॉप होने के बाद उन्होंने सलमान से क्या कुछ कहा था। साल 2018 में आई loveyatri को salmankhan ने प्रोड्यूस किया था। इसके फ्लॉप होने के बाद सलमान को भी खासा नुकसान हुआ था। आयुष ने बताया कि जब loveyatri की रिलीज से पहले इसके गाने आ रहे थे तो उन्हें लगा था फिल्म बेहतरीन तरीके से चलेगी, लेकिन सारे गाने हिट होने के बाद भी ये फिल्म फ्लॉप हो गई थी। आयुष ने यह भी बताया कि उस वक्त वो ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे, उन्हें लगा था कि अब तो फिल्म फ्लॉप हो ही नहीं सकती। एक इंटरव्यू में आयुष ने कहा, मुझे याद है जब फ्राइडे को loveyatri फेल हुई थी तो रात में मेरे पास सलमान भाई का फोन आया था। उन्होंने मुझसे पूछा था क्या रिएक्शन है। मैं उस वक्त रोने लगा था। मैंने उनसे कहा था सॉरी, मैंने आपका पैसा डुबा दिया। उस वक्त सलमान भाई ने कहा था तुम पागल हो क्या, ये सब मत सोचो, बस अपने बारे में सोचो। मैंने कहा था सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि मैंने आपका पैसा डुबा दिया। आयुष ने आगे बताया कि loveyatri के 6 महीने बाद तक वो बिल्कुल कटने लगे थे। कटने लगे से मतलब है कि किसी से मिलना जुलना नहीं चाहते थे, कहीं नहीं जाते थे, बस घर में ही बंद हो गए थे। आयुष ने कहा कि उन्हें बाहर जाने से, किसी से मिलने जुलने से शर्म आती थी। उन्होंने रिव्यूज पढ़ने तक भी बंद कर दिए थे। फिल्म का सारा फेलियर अपने ऊपर ले लिया था। आयुष ने आगे बताया कि फिर सलमान भाई ने मुझे अंतिम ऑफर की। मैंने उस वक्त भी इस भाई से कहा था मुझ पर पैसा क्यों लगा रहे हैं, फिर से वो डूब जाएगा। मेरी पहली लाइन यही थी कि मेरे साथ फिल्म मत बनाओ, फिर से पैसे डूबेंगे। एक वक्त पर यह भी खबर आई थी कि ayushsharma ने salmankhan की फिल्म किसी का भाई किसी की जान को रिजेक्ट कर दिया। आयुष ने इस पर भी बात करते हुए कहा कि ये पूरी तरह से बेसलेस खबर थी। जिस वक्त अंतिम बन रही थी उसी वक्त किसी का भाई किसी की जान की नींव पड़ी थी। अंतिम के बाद आयुष के गैंगस्टर वाले रोल को अटेंशन मिलने लगी, जिसके बाद सलमान ने कहा कि तुम किसी का भाई किसी की जान में फिट नहीं होंगे। आयुष ने बताया कि उन्होंने एक दो दिन के लिए इसकी शूटिंग भी की थी, मगर फिर सलमान ने खुद कहा कि ये रोल मेरे ऊपर सूट नहीं कर रहा। खैर, ayushsharma की अगली फिल्म ruslaan है, जिसे करण भूटानी ने डायरेक्ट किया है। फिल्म 26 अप्रैल को थिएटर्स में रिलीज होगी। ऐसी तमाम और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए Nagari News.